नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे ms word में इंसर्ट टैब के बारे में। इंसर्ट टैब में पेजेस हैं, पेजेस में कवर पेज, blank page और Page break के बारे में हम सीखेंगे। सबसे पहला हमारा कवर पेज। कवर पेज बता दो दोस्तों होता क्या है कि काफ़ी बुक और नोटबुक ऐसी रहती हैं जिन पे कवर पेज से ही मालूम चल जाता है कि इसमें क्या है पढ़ने के लिए। तो हम यहाँ से कवर पेज बना सकते हैं। जब मैं यहाँ कवर पेज पे क्लिक करता हूँ, सिंगल क्लिक करने के बाद यहाँ आपको काफ़ी फॉर्मेट मिलते हैं, देख सकते हो आप, आपको नजर आ ही रहा होगा। यहाँ से आप कोई भी फॉर्मेट उठा लीजिए। मान लो मैंने ये फॉर्मेट उठाया है, मैं जूम आउट करके दिखा देता हूँ आपको, कंप्लीट नजर आ जाएगा। दिख रहा है आपको। अब इसमें आप कोई भी परिवर्तन कर सकते हो। कवर पेज में भी आप यहाँ ईयर डालना है, मैं ईयर डाल देता हूँ। डॉक्यूमेंट्स टाइटल, डॉक्यूमेंट्स टाइटल मैं डाल देता हूँ ms word, ms word लिख दिया है मैंने। यहाँ आप नाम दे सकते हैं, कंपनी नेम दे सकते हैं और डेट भी डाल सकते हैं, जैसे मैंने डाल दिया। और इसको थोड़ा बड़ा कर देंगे, जूम कर देंगे। इसका मैं फॉन्ट साइज बढ़ा देता हूँ जो अच्छे से नजर आ जाएगा। यहाँ से आप इस प्रकार से कोई भी परिवर्तन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप कवर पेज बना सकते हो। आप और भी पिक्चर इंसर्ट करवा सकते हो। मान लो यहाँ आपको कंप्यूटर की पिक्चर लगानी है तो यहाँ पे आप कंप्यूटर की पिक्चर लगा दो। मैं सर्च कर लेता हूँ क्लिप आर्ट में, कंप्यूटर की पिक्चर आ गई और मुझे यहाँ डालनी है तो मैं यहाँ पे इसमें देखो एक पिक्चर लगा दूंगा। इस पिक्चर का मैं साइज कम कर लेता हूँ। तो अब इससे पता चल जाएगा कि ये हमारी नोटबुक किसकी है, कंप्यूटर की है। इस प्रकार से आप कोई भी पिक्चर में भी परिवर्तन कर सकते हो, नेम परिवर्तन कर सकते हो। इस प्रकार से आप बहुत ही अच्छा कवर पेज तैयार कर सकते हो। आगे चलते हैं blank page की ओर। blank page से क्या होता है, मैं कवर पेज को रिमूव कर देता हूं। अगर आपको कवर पेज डिलीट करना है तो नीचे यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है remove cover, remove current cover page. यहाँ क्लिक करके आज कवर पेज को आप डिलीट कर सकते हो। अब देखो मेरे पास एक पेज खुला हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं नीचे पेज एक खुला हुआ है और अपन ने टाइप कुछ भी नहीं किया है अभी। तो <clears throat> मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लेता हूँ फॉर्मूले की सहायता से। मान लो मैंने टाइप कर लिया रैंड कोष्टक पांच पैराग्राफ लेने हैं, पांच पांच लाइन के, और एंटर कर दूंगा। अब देखो मेरे पास एक ही पेज है, अब मुझे एक पेज और लेना है।
अब एक पेज है, हमें एक पेज की और आवश्यकता है, तो आप कर्सर नीचे ले आओ और blank page, blank page पे जितनी बार क्लिक करोगे उतने ही पेज खुल जाएंगे। मैंने क्लिक किया, ये देखो यहाँ नीचे एक पेज और आ गया। आप यहाँ देख सकते हो दो पेज हैं हमारे पास। अब ये होता है blank page. अब आगे है Page break. मान लो ये पैराग्राफ मैंने पांच पैराग्राफ ले रखे हैं और इन पैराग्राफ में अब मुझे इस पांच पांचों पैराग्राफों को दो को तो अलग पेज में रखना है और तीन को अलग में रखना है, तो यहाँ मैं बीच में से पेज को काट दूंगा। Page break कहाँ से होता है? हमारे कर्सर, जहां हमारा कर्सर होगा वहां से Page break होता है। देखो मैं कर्सर यहाँ रख लेता हूँ, थोड़ा जूम कर देता हूँ, आपको नजर आ जाएगा सही से। पैराग्राफ फर्स्ट है, पैराग्राफ सेकंड, मैं यहाँ अपने कर्सर रख दिया। देखना अब ये जो पेज है यहाँ से कट जाएगा। क्लिक किया Page break पे, ये देखो ये नीचे आ गया है और हमारे जो दो पैराग्राफ हैं वो ऊपर वाले पेज में चले गए और यहाँ पेज की संख्या बढ़ गई है। इस प्रकार से आप Page break कर सकते हैं। डबल क्लिक करके आप इनका साइज कम कर सकते हैं। देखो डबल क्लिक, Page break पे डबल क्लिक करो, पेज आपस में जहाँ पास पास हो जाएंगे, जो जगह खाली रहती है वो हट जाएगी। ये देखो इसमें दो ही लाइनें थी इस पेज में, ये दो लाइनें आ गई हैं, बाकी पेज कट गया है। अगर आपको वापस वही साइज चाहिए बढ़ाई तो आप डबल क्लिक कर दो, ये देखो पेज की लंबाई बढ़ जाएगी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में मत।